यहाँ पे मैंने फाइल में जाके न्यू फाइल ले ली है। यहाँ पे मैं सेलेक्ट अ लैंग्वेज पे जाऊँगी एंड then java पे क्लिक करूँगी। तो यहाँ पे हम लोगों ने सबसे पहले क्या किया है, java.util.scanner को इंपोर्ट कर दिया है। एंड then हम लोगों ने यहाँ पे दो वेरिएबल डिक्लेयर किया, b1 and b2, जिसका डेटा टाइप क्या दिया है, लॉन्ग। एंड then यहाँ पे हम लोगों ने i और रैम, ये एक दो वेरिएबल जो है, ये दो वेरिएबल को हम लोगों ने इनिशियलाइज किया है 0 से। सम वेरिएबल को हम लोगों ने, सम जो है वो क्या है, एरे है, जिसका साइज जो है हम लोगों ने यहाँ पे 20 स्पेसिफाई किया है। अब यहाँ पे हम लोग दो नंबर ले लेंगे, दो binary number ले लेंगे यहाँ पे यूजर से हम लोग, उसके लिए ये कोड लिखा है। अब यहाँ पे हम लोग क्या चेक करेंगे कि b1 not equal to 0 और b2 not equal to 0 और ऑपरेटर यूज़ किया है। दोनों में से एक भी कंडीशन ट्रू रही, मतलब दोनों में से एक भी not equal to 0 रहा तो ये लूप में जाएगा। ओके, मतलब दोनों जो दो नंबर लिया है यूजर से, दोनों नंबर में से एक भी not equal to 0 रहा तो क्या होगा, लूप में यहाँ पे, तो ये लूप क्या होगा हम लोगों का, एग्जीक्यूट होगा। अब यहाँ पे लूप में हम लोगों ने क्या लिखा है, sum I plus plus int b1 remainder 10 plus b2 remainder 10। B1 remainder 10 मतलब क्या कि 10 से डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर जो भी आएगा वो b2 को 10 से डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर जो भी आएगा वो उसको प्लस करना है, प्लस रैम। रैम क्या है हम लोगों का, हम लोगों ने ऊपर क्या इनिशियलाइज किया 0 और मॉड्यूलस 2, तो हम लोग 2 से डिवाइड करेंगे और जो रिमाइंडर आएगा वो किस में सेव हो जाएगा, सम आई प्लस प्लस में। फिर रैम जो है हम लोगों ने 0 इनिशियलाइज किया, नेक्स्ट वैल्यू रैम की क्या रहेगी, b1 modulus 10 plus b2 modulus 10 plus RAM divided by 2। देखो ये वाला और ये सेम है, लेकिन सिर्फ यहाँ पे क्या है, ये मॉड्यूलस हम लोग 2 से डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर जो रहेगा वो सम में हम लोग सेव करेंगे, और यहाँ पे 2 से डिवाइड करके जो आंसर रहेगा वो किस में सेव होगा, रैम में। फिर हम लोग b1 को क्या करेंगे, b divided by 10, कोई भी नंबर को हम लोग 10 से डिवाइड करते हैं तो हम लोग को जो आंसर रहता है वो क्या होता है, लास्ट डिजिट निकल जाएगा और जितने भी डिजिट है वो क्या हो जाएंगे, सेव हो जाएंगे b1 में, और सेम ऐसे ही b2 में। तो ये लूप हम लोगों का क्या होगा, चलते रहेगा। कब तक चलते रहेगा, जब तक कि ये कंडीशन क्या होगी, ट्रू रहेगी। उसके बाद if RAM not equal to 0, तो अगर ये कंडीशन ट्रू रहती है तो क्या होगा, sum of I plus plus equal to RAM.
और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, डिक्रीज करेंगे आई को, ठीक है। तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, sum of b1 plus b2। और यहाँ पे हम लोग क्या प्रिंट कर देंगे, sum of i minus minus. क्या यहाँ पे कंडीशन दी है वाइल लूप में, i greater than equal to 0। तो मैं इसको एग्जीक्यूट करती हूँ, सीधी आउटपुट। तो सबसे पहले हम लोग इसको क्या कर देते हैं, सेव कर देते हैं। यहाँ पे मैं सेव कर दूंगी और इसका नाम क्या देंगे हम लोग, pract2a, क्योंकि क्लास का नेम वही है, डॉट java। ये हो गया सेव अपना। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको एग्जीक्यूट करेंगे। आउटपुट देख लो आप लोग, F5 press किया मैंने। अब यहाँ पे देखो पूछ रहा है एंटर फर्स्ट binary number, तो मैंने यहाँ पे सपोज लिखा 1101। एंटर सेकेंड binary number मैंने लिख दिया 1001। ये देखो ये क्या हो गया, ऐड हो गया।